Hello guys, welcome back once again my YouTube channel. दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए surveillance worker की क्लास नंबर थ्री। और हाँ, जो लोग चैनल पे पहली बार हो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे, जिससे कि वीडियो को नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और हाँ, इस सीरीज को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि इस पर ज़्यादा इंटरेस्ट आप लोगों का दिख नहीं रहा है। कहीं ये सीरीज आप हमें बंद ना करना पड़े, ठीक है, क्योंकि इसके पीछे हमें काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है और आप लोग सपोर्ट नहीं करेंगे तो फिर हमें मजबूरन में बंद करना पड़ेगा दोस्तों, ठीक है। तो आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अच्छे से वॉच करिए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो आपका जो क्लास चल रही है दोस्तों surveillance worker के लिए, उसका सीरीज सीरीज का आज तीसरा वीडियो है दोस्तों, ठीक है। अगर आपने अभी तक दो वीडियो हो चुके हैं इसके नहीं देखा है तो उसका एक अलग से प्लेलिस्ट बना हुआ, वहाँ से जाके आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, हमारे देश में एनीमिया मुख्यतः किस कारण होता है? तो एनीमिया दोस्तों किस कारण होता है? तो यहाँ पर आपके चार ऑप्शन दिए हुए हैं, कैल्शियम की कमी के कारण, कि आयोडीन की कमी के कारण, कि आयरन की कमी के कारण, कि फास्फोरस की कमी के कारण। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? एनीमिया जो आपका होता है वो आयोडीन की कमी के कारण होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दूसरा क्या है आपका? क्वेश्चन नंबर दूसरा है, प्लेग्रा मुख्यतः की कमी से होता है। तो प्लेग्रा किसकी कमी से होता है दोस्तों? चार ऑप्शन दिए आपके, राइबोफ्लेविन, निकोटोनिक अम्ल, की थायमिन अम्ल और की पेंटोथेनिक अम्ल। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? तो इसका राइट आंसर होगा आपका निकोटोनिक अम्ल, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या है आपका? क्वेश्चन नंबर थर्ड है, टीकाकरण से कौन सी बीमारियों को नियंत्रित नहीं किया जा सकता है? कौन सा दोस्तों? पोलियो को है कि ऑस्टियोपोरोसिस, कि डिप्थीरिया, कि आपका एनीमिया। तो आप इसका आंसर बताइए। तो इसका राइट आंसर जो होगा दोस्तों, इसका राइट आंसर है ऑस्टियोपोरोसिस, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौथा क्या है आपका? विटामिन सी का समृद्ध स्रोत है कौन सा है दोस्तों? ताज़ा फल, अनाज, दाल, दूध। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? तो इसमें जो विटामिन सी के समृद्ध स्रोत होता है वो ताज़े फल होते हैं आपके, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पांचवा क्या है? प्रोटीन ऊर्जा कुपोषण के कारण होने वाला रोग कौन सा होता है? तो प्रोटीन ऊर्जा कुपोषण कारण कौन सा रोग होता है दोस्तों? क्षय रोग होता है कि आपका क्वाशरकॉर होता है, कि बुखार होता है, कि मलेरिया होता है। तो इसका राइट आंसर क्या है? क्वाशरकॉर होता है दोस्तों, ठीक है। इसका राइट आंसर है आपका क्वाशरकॉर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर छठवां क्या है आपका? क्वेश्चन छठवां है, पोलियो वायरस शरीर में के माध्यम से प्रवेश करता है, मच्छर के काटने से, कि संक्रमित भोजन के और जल से, या खांसी से, या कुत्ते के काटने से। तो किसके माध्यम से शरीर में प्रवेश करता है? तो आपका दोस्तों प्रवेश करता है संक्रमित भोजन और जल से, ठीक है, पोलियो होता है। क्वेश्चन नंबर सातवां क्या है आपका?
जड़ोमनता एक विकार है जो किशोरावस्था में की कमी से पीड़ित तो हो रही माता से जन्मे बच्चों में होता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? कैल्शियम से, कि आयरन से, कि फास्फोरस से, कि आयोडीन से। तो इसका राइट आंसर क्या होगा आपका? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों आयोडीन के कारण, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर आपका आठवां क्या है? क्वेश्चन नंबर आठवां है आपका आईसीडीएस कब आरंभ हुआ था? तो आईसीडीएस कब आरंभ हुआ था दोस्तों? दो जुलाई 1975 की, दो अगस्त 1975 की, दो सितंबर 1975 की, दो अक्टूबर 1975। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? दो अक्टूबर सॉरी दो सितंबर 1975 को, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका नौवां क्या है? क्वेश्चन नंबर नौवां है स्किन फोल्ड कैलिपर्स से की मोटाई मापते हैं। तो किसकी मोटाई मापते हैं? प्रोटीन की परत की, कि वसा की, कार्बोहाइड्रेट या पानी की परत की। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है आपका वसा की परत को मापते हैं स्किन फोल्ड कैलिपर्स से, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दसवां क्या है आपका? एन एच आर एम का पूरा नाम। तो दोस्तों एन आर एच एम का पूरा नाम क्या होता है? आपके चार ऑप्शन दिए हुए हैं। तो पहला ऑप्शन है आपका national health mission, national rural mission, rural health mission, national reproductive mission या नेशनल रीजनल हेल्थ मिशन। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? एन आर एच एम का पूरा नाम। तो एन आर एच एम का पूरा नाम होता है दोस्तों नेशनल रूरल हेल्थ मिशन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ग्यारहवा क्या है आपका? तो क्वेश्चन नंबर ग्यारहवा है मुख से दिए जाने वाला टीका है कौन कौन? यहाँ पे आपके चार ऑप्शन दिए हुए हैं। इसमें पहला ऑप्शन है पोलियो, बीसीजी, हेपेटाइटिस, कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? तो इसका राइट आंसर आपका पोलियो। क्वेश्चन नंबर बारहवा क्या है आपका? गर्भावस्था में महिला के शरीर का वजन क्या होता है? बढ़ना चाहिए या घटना चाहिए या स्थिर रहना चाहिए या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? गर्भावस्था में महिला के शरीर का वजन क्या होना चाहिए? बढ़ना चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तेरहवा क्या है? प्रजनन क्षमता को प्रभावित करने वाला विटामिन है। तो कौन सा विटामिन होता है दोस्तों? यहाँ पर आपके चार ऑप्शन दिए हुए हैं। तो पहला ऑप्शन है आपका vitamin E, vitamin C, vitamin A, vitamin D. तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? तो इसका राइट आंसर है आपका विटामिन ई जो है वो प्रजनन क्षमता को प्रभावित करता है। क्वेश्चन नंबर चौदह क्या है आपका?
सेप्टिक टैंक में अपघटन की प्रक्रिया निम्नलिखित द्वारा होती है। तो किसके द्वारा होती है? एक अव्यय पाचन के द्वारा या उपरोक्त, सॉरी ये ऑप्शन आपका यहाँ पर होगा, ठीक है, कि वायवीय पाचन या फिर उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? तो इसका राइट आंसर आपका अव्यय पाचन, ठीक है। आपका है ये पंद्रहवां, ठीक है। निम्नलिखित में किसे कली चूना भी कहा जाता है? तो कली चूना किसको कहते हैं? कैल्शियम ऑक्साइड को कि नाइट्रस ऑक्साइड की, सोडियम ऑक्साइड को कि कैल्शियम बाइकार्बोनेट। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? तो इसका राइट आंसर होगा कैल्शियम ऑक्साइड, ठीक है, इसको लाइम चूना भी कहते हैं। वाटर सील शौचालय में जल की स्वीकृत गहराई सेंटीमीटर से अधिक नहीं होनी चाहिए। ये आपके सामने चार ऑप्शन दिए हुए हैं दोस्तों, ठीक है। इनमें से पहला ऑप्शन है आपका 5.5 या 4.4 सेंटीमीटर या 5.0 सेंटीमीटर या 2.5 सेंटीमीटर। तो कितनी नहीं होनी चाहिए, किससे अधिक नहीं होनी चाहिए? तो 2.5 से अधिक नहीं होनी चाहिए, ठीक है, वाटर सील। और दोस्तों क्वेश्चन नंबर सत्रह क्या है आपका? क्वेश्चन नंबर सत्रह, कैंपों के लिए उपयुक्त शौचालय है। ऑप्शन नंबर पहला क्या है? जल शौचालय। ऑप्शन नंबर दूसरा क्या है आपका? खाई छिद्र। ऑप्शन तीसरा क्या है? गर्त शौचालय। ऑप्शन चौथा क्या है? रसायन शौचालय। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों आपका? तो गर्त शौचालय होगा, पिट लैट्रिन जिसको कहते हैं, ठीक है। अठारह नंबर क्या है आपका क्वेश्चन? क्वेश्चन अठारह है, निम्नलिखित में कौन एक स्वच्छता अवरोधक है? ये आपके चार ऑप्शन दिए हुए हैं। कौन सा है? पहला ऑप्शन विष्ठा का पृथक्करण या मक्खियों पर नियंत्रण, विष्ठा का निपटान, और चौथा ऑप्शन है आपका उच-, उचित जल आपूर्ति। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? तो विष्ठा का पृथक्करण इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। ये एक आपका स्वच्छता बैरियर है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्या है आपका? क्वेश्चन उन्नीस है, गर्त शौचालय की गहराई फीट होती है। तो यहाँ पर आपके चार ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला ऑप्शन है आपका दो से चार फीट या चार से छः फीट या छः से दस फीट या दस से बारह फीट। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर होगा आपका दस से बारह फीट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर क्या है आपका? क्वेश्चन नंबर बीसवां आपका है, रेड क्रॉस की स्थापना किसके द्वारा की जाती है? तो रेड क्रॉस की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो यहाँ पर आपके चार ऑप्शन दिए हुए हैं, हिप्पोक्रेटस या हेनरी ड्यूरेंट या गैलिन या मैडम क्यूरी। तो इसका दोस्तों राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर होगा आपका हेनरी ड्यूरेंट। अगर दोस्तों आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलते हैं दोस्तों किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।